Hello guys, welcome back to my channel. आज के इस सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं Macaulay's Minute 1835। अ, हम पहले यहाँ पर बैकग्राउंड डिस्कस करेंगे ऑफ Macaulay's Minute, उसके बाद हम थोड़ा सा बायोग्राफी देखेंगे ऑफ, अ, थॉमस बेबिंगटन Macaulay, और तीसरी चीज़ हम देखेंगे मेन पॉइंट जो कवर होती है इन Macaulay's Minute. अब Macaulay's Minute का बैकग्राउंड पहले जान लेते हैं। सो, जो व्यूज़ है, विचार है Macaulay के, उसे कहा जाता है Macaulay's Minute 1835। अब ये जो मिनट्स है वो सबमिट हुई थी ऑन सेकेंड ऑफ फरवरी 1835। अब ये डेट ज़रूर से याद रखना, सेकेंड ऑफ फरवरी 1835। कई दफ़ा UGC NET में क्वेश्चन पूछे गए हैं। इनफैक्ट बहुत ज़्यादा रिसेंटली थर्टीन अक्टूबर 2022 शिफ्ट 2 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। आइए पहले वो क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन पूछा गया था थर्टीन अक्टूबर 2022 शिफ्ट 2 में, when did T B Macaulay present his minutes on education advocating English education in India? First option था ट्वेल्थ मार्च 1835, सेकेंड ऑप्शन था सेकेंड फरवरी 1835, थर्ड ऑप्शन था ट्वेंटी सेकेंड जनवरी 1835 और फोर्थ था फिफ्थ मई 1835। सो यहाँ पर जैसे हमने पढ़ा, यहाँ पर करेक्ट आंसर है सेकेंड फरवरी 1835, ऑप्शन 2 यहाँ पर करेक्ट है। सिंस हम Macaulay's Minute पढ़ रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बन जाता है कि थॉमस बेबिंगटन Macaulay है कौन। आइए देखते हैं थॉमस बेबिंगटन Macaulay के बारे में। सर थॉमस बेबिंगटन Macaulay एक पॉलिटिशियन है एंड एक हिस्टोरियन है। ये सन है ऑफ रिफॉर्मर ज़कारी Macaulay. इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की है फ्रॉम ट्रिनिटी कॉलेज कैम्ब्रिज। इसके बाद इन्होंने एक एसे लिखा था on Milton in Edinburgh Review. अब इसके बाद इनको एक इंस्टेंट फेम मिल गया। अब थॉमस बेबिंगटन Macaulay आए थे in India on tenth of June 1834। अब ये आए थे as a law member of governors general, मतलब गवर्नर जनरल उस टाइम पर थे लॉर्ड विलियम बेंटिक के काउंसिल में ये एज ए लॉ मेंबर आए थे और इनका बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस रहा है हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, जो आगे चलकर आप देखने वाले हो।
अब ईस्ट इंडिया कंपनी के चार्टर में ब्रिटिश संसद द्वारा शामिल था एक एजुकेशनल क्लॉज, जहां पर लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा मांगे गए Macaulay के विचार इस प्रकार है कि to the effect that after defraying all civil and military expenses, a sum of not less than 1 lakh of rupees in each year shall be set apart and applied to the revival and improvement of literature and the encouragement of learned natives of India and for the introduction and promotion of knowledge of science among the inhabitants of the British territories in India. आइए डिस्कस करते हैं मेन पॉइंट जो कवर होते हैं इन Macaulay's minute. Number first चीज़, ब्रिटिश सिस्टम ऑफ education को बहुत ज़्यादा बेहतर माना जाता था compare to ancient Indian education system. So आप देख सकते हो कि एंशिएंट इंडियन education को बहुत ज़्यादा इंफीरियर माना जाता था compare to British system of education. अब जो सेकेंड मेन पॉइंट जो कवर होता है इन Macaulay's Minute वो ये है कि ये जो लाइंस जो मैंने आपको पहले बताई थी, to the effect that after defraying all civil and military expenses, a sum of not less than 1 lakh of rupees in each year shall be set apart and applied to the revival and improvement of literature and encouragement of learned natives of India and for the introduction and promotion of knowledge of science among the inhabitants of the British territories in India. अब ये लाइंस के अंदर जो यहाँ पर इम्प्रूवमेंट ऑफ लिटरेचर दिया गया है, ये वर्ड लिटरेचर का मतलब है कि English लिटरेचर की बात करें हैं यहाँ पर। अब जो मीनिंग यहाँ पर लिटरेचर जो चार्टर ऑफ द कंपनी 1813 है वो स्टैंड करता है फॉर English लिटरेचर। यह माना जाता था कि संस्कृत, अ, अरबी और फारसी की अपना कोई साहित्य नहीं है। सो, संस्कृत, अरबिक और पर्शियन के अपनी कोई लिटरेचर नहीं है, इसलिए यहाँ पर जो लिटरेचर वर्ड एम्फेसिस करता था वो था English लिटरेचर और ना कि कोई और अदर लिटरेचर। स्पेशल एम्फेसिस दिया गया था ऑन English लिटरेचर।
अब जो थर्ड मेन पॉइंट है जो कवर होता है Macaulay's Minute में, अब ब्रिटिशर्स के according learned natives of India ये सेंस में है कि जिन्होंने फिलोसॉफी पढ़ी है ऑफ जॉन लॉक और जो जानते हैं पोइट्रीज ऑफ मिल्टन को, जिन्होंने इन दोनों के बारे में पढ़ाई नहीं की है उनके लिए वो कुछ काम के नहीं है, मतलब वो लर्नेड भी नहीं कह सकते, वो, वो भारतवासी उनके लिए कोई काम के नहीं। लर्नेड नेटिव्स ऑफ India ये सेंस में कहा गया था बाय ब्रिटिशर्स जिन्होंने फिलोसॉफी ऑफ जॉन लॉक पढ़ी है और जो फेमिलियर है with the poetry of Milton. बाकी सब लोग तो उनके लिए सैवेजेस, अनसिविलाइज्ड और बारबेरिक लोग थे। अब Macaulay's Minute के थ्रू हमें एक बाद एक पता चलता है कि इंडियन लिटरेचर को कितना ज़्यादा इंफीरियर माना गया है। अब फोर्थ पॉइंट में आप देखोगे कि इंडियन लिटरेचर को हेवीली क्रिटिसाइज़ किया गया। भारतीय साहित्य की आलोचना करते हुए Macaulay's Minute स्टेट करता है कि a single shelf of a good European library was worth the whole native literature of India and Arabia. So, यहाँ पर आप देख सकते हो कि भारतीय साहित्य की कितनी ज़्यादा भारी आलोचना की गई थी। आइए देखते हैं पॉइंट फाइव इन Macaulay's Minute. अब Macaulay's Minute जाना जाता था मोस्टली क्योंकि ये Macaulay's Minute ने इंट्रोड्यूस की थी English as a medium of instruction, मतलब English को रिकमेंड किया गया था as a medium of instruction और सारी ही इंडियन लैंग्वेजेस को रिजेक्ट कर दिया था। अब क्यों रिजेक्ट कर दिया था, उसके जो बेसिस है वो ये है कि उनको लगता था कि जो जितनी भी इंडियन लैंग्वेजेस है वो अंडर डेवलप है और वो लैक करती है साइंटिफिक वोकेबलरी। इनके according English is the best, मतलब बेस्ट लैंग्वेज है, सर्वश्रेष्ठ लैंग्वेजेस है। ये Macaulay ने कोट करते हुए कहा है इट स्टैंड्स प्रोमिनेंट, इट मतलब English language stands prominent even among the languages of West. Whoever knows that language has a ready access to all vast intellectual wealth which all the wisest nations of the earth have created. मतलब उनको लगता था कि English मदद करता है access to intellectual wealth of the world, इसलिए उन्होंने प्रेफरेंस दी English लैंग्वेज को और सारे ही इंडियन लैंग्वेजेस को इन्होंने रिजेक्ट कर दिया गया।
कोई भी कंट्री जब education के लिए प्लानिंग करती है तो उनका मेन एम होता है कि जो लर्नर है वो स्किल्स अक्वायर करे, नॉलेज अक्वायर करे, सही गलत के बीच में फ़र्क पता चले, ये सारी एम होती है। पर Macaulay's Minute का एम तो बहुत ही ज़्यादा अजीबो-गरीब था। उनको लगता था कि शिक्षा का उद्देश्य ये होना चाहिए कि जहाँ पर, अ, भारतीयों का स्वाद, विचारों और नैतिकता और बुद्धि में वो अंग्रेज़ हो। मतलब अगर मैं सही मायनों में Macaulay को कोट करूँ तो वो कहना चाहते हैं हमें, we want a class of person Indians in blood and colour but English in taste, in opinions, in morals and in intellect. So यहाँ पर आप देख सकते हो कि इनके लिए एम ऑफ education ये था कि वो डेवलप करे ऐसे पर्सनालिटीज़ जो इंडियंस, जो इंडियंस हो ब्लड और कलर में, पर English हो in taste, in opinions, in morals and intellect. Macaulay's Minute की और एक खासियत ये है कि इन्होंने रिमूव की सारी ही age related biases for education. अब लास्ट पॉइंट आपको Macaulay's Minute में ये याद रखना है कि बेंटिक ने प्रोक्लेमेशन दी थी on Macaulay's Minute in year 1835। मतलब बेंटिक ने एक ऑफिशियल अनाउंसमेंट दी थी जो, अ, है the great object, मतलब मैं यहाँ पर कोट कर रही हूँ, the great object of the British government would henceforth be the promotion of European literature and science through the medium of English, and that all of government funds should be appropriated for the purpose of education would be best employed on English education alone. अब ये स्टेटमेंट के थ्रू आप देख सकते हो कि गवर्नमेंट जितने भी मनी आप स्पेंड करेगी वो स्पेंड करेगी on western education and not on oriental education. So इसी के साथ एंड करते हैं आज का ये सेशन। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। सेशन पसंद आया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पे भी फॉलो।